मैंने तो पहली बार ऐसी माँ देखा है जो अपने बच्चे का जो है ना बलिदान दिया है, बच्चे को करियर को खराब। नीतीश कुमार जी ये देख रहे हैं कि बिहार की जनता युवा सरकार चाह रही है। देश का प्रधानमंत्री, दो टर्म से जो प्रधानमंत्री है वो कितना डरा हुआ है। लवली आनंद जी तो अब वहाँ जा करके एकदम वाशिंग मशीन में ढल धुल गए होंगे, है ना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं DTW 24 news और मैं हूं आपके साथ दिव्या पांडे। इस वक्त हम मौजूद हैं राजद कार्यालय में। हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए राजद की प्रदेश प्रवक्ता मधु मंजरी। अब इनसे ही बात करेंगे कि कल जो है लवली आनंद जेडीयू कार्यालय ज्वाइन किए, साथ साथ उनके बेटे, छोटे बेटे अंशुमन आनंद भी उनके साथ साथ जेडीयू को ज्वाइन किया है। जब, जब पत्रकारों ने लवली आनंद से कहा कि चेतन आनंद ने कहा था कि कुएं का पानी खत्म नहीं हुआ है, तो चेतन आनंद की जो कहा था, तो लवली आनंद ने कहा कि चेतन आनंद की बातें चेतन आनंद से कीजिएगा। कहीं ना कहीं उनके चेहरे पर खामोशी दिख रही थी, शायद इसीलिए अपने स-, इस सवालों का जवाब नहीं दिया। लेकिन पत्रकार भी कहाँ, पत्रकार भी अपने सवाल पूछने से चूकते नहीं है। पत्रकारों ने उनसे फिर से सवाल की, आप अब नए घर में वापसी लिए हैं किराए के मकान से, तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि किराए के मकान में बहुत दिन रह गए, अब नए घर में वापसी आ गए। क्या कहेगा लवली आनंद ने ऐसा बयान दिया है?
लवली आनंद जी के बयान को मैं क्या बोलूं, मैंने तो पहली बार ऐसी माँ देखा है जो अपने बच्चे का जो है ना बलिदान दिया है, बच्चे को करियर को खराब किया है। बच्चा चाह रहा था कि रहें तेजस्वी जी के साथ, उनको हमेशा भाई मानते थे, और एक माँ ने अपने स्वार्थ के लिए, अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए अपने बच्चे का बलिदान दिया है। ऐसी माँ तो कोई हो ही नहीं सकती है। अब बिहार की जनता ये देख रही है कि किस तरह से एक माँ ने अपने बच्चे का बलिदान दिया था। रात्रि में देखेंगे फ्लोर टेस्ट के दिन कि किस तरह से चेतन आनंद अपने भाई के साथ बैठे हुए थे, गाना सुन रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। लेकिन एक माता पिता, ऐसा भी माता पिता हो सकता है। कहा जाता है कि पुत्र कपुत्र हो सकता है, माता कभी कुमाता नहीं होती है, लेकिन ये करके लवली आनंद जी ने दिखाया है कि माता भी कुमाता हो सकती है, ये दिखाया है लवली आनंद जी ने। और उनके लिए हम लोग को बहुत सिंपैथी है। बिहार की जनता है, ये देख रही है कि वो किस तरह से काम कर रही हैं, और जो पार्टी उन्हें बनाने का काम किया, माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने उनको सुपुत्र को मतलब टिकट दिया, या राजद के कार्यकर्ताओं ने जिताया, और आज लवली आनंद जी बोल रही हैं तो उनको बोलने पे बिहार की जनता ही उनको जवाब देगी।
लवली आनंद ने कहा है क्या किराए के मकान, किराए के मकान में उनको किसी तरह का दबाव दिया जा रहा था क्या, कि जिस तरह से नीतीश कुमार कहे कि हमें दबाव में रखा जा रहा था जो नए घरों में वापसी की।
एक मिनट, एक बात हम पूछना चाहते हैं कि हमारे आदरणीय नीतीश कुमार जी, बिहार के मुख्यमंत्री, एक बार दबाव, दो बार दबाव और कितनी बार दबाव था, उनसे ये पूछना चाहिए। नीतीश कुमार जी को अब कहीं ना कहीं डर हो गया है। नीतीश कुमार जी ये देख रहे हैं कि बिहार की जनता युवा सरकार चाह रही है। बिहार की जनता जो है, क्योंकि बिहार युवाओं का राज्य है, हमारा देश युवाओं का राज्य, उसी तरह से पूरे देश में बिहार जो है युवाओं का राज्य है। और युवा यहाँ चाह रहा है कि शिक्षा मिले, स्वास्थ्य मिले, रोजगार मिले। और तेजस्वी प्रसाद यादव जी के तरफ यहाँ की युवा, महिला, बच्चे सब लोग एक आशा भरी नज़र से देख रहे हैं। बुजुर्ग भी पहले जाते थे अस्पताल में तो देखेंगे कोई भी ऐसा मंत्री जो रात के एक बजे दो बजे, कहते हैं ना छापा मारना, अस्पताल में जिस तरह से सरकारी अस्पतालों में छापा मारा गया, जिस तरह से सरकारी अस्पतालों में काम हुआ, ये किसके लिए काम हुआ? बिहार के गरीब वंचित समाज के पीछे छूटे लोगों के लिए काम हुआ। और ये काम से इस तरह से नीतीश कुमार जी डर गए कि वो जो है पाला बदल कर लिया। और ये सब लोग जानता है, जग जाहिर है नीतीश कुमार जी का या तो फाइनेंसर हो, या तो उनके करीबी हो, या तो करीबी लोग पे किस तरह से ईडी और सीबीआई का जो छापा पड़ा था, ये कोई छुपा हुआ नहीं है। किस तरह से नीतीश कुमार जी को डराया गया था। हमारे यहाँ तो तेजस्वी प्रसाद यादव जी लगातार उनको चाचा जी चाचा जी कर कर आज भी उनको सम्माननीय मानते हैं और उनको चाचा जी ही बोलते हैं। लेकिन यही इन्हीं लोग थे ना जो इनके खिलाफ मुरेठा बांधे थे कि इनको गद्दी पे से हटा करके मुरेठा बांधा, और आज भी मुरेठा बांधे हुए हैं कि इनको गद्दी पे से हटाना। तो कौन अपना कौन पराया, इनको बहुत जल्द पता चल जाएगा कि क्या है। सो
बीजेपी वाले तो कह रहे हैं 400 की पार नारे लगा रहे हैं और 40 का सीट बिहार उनके हाथ, क्या कहिएगा?
देखिए, ये सब तो एक होता है ना प्रोपगंडा, जिस तरह से अपनाया जाता है, लोगों को दिमाग में रखा जाता है और ख़ास करके मीडिया वालों के तरफ से ज़्यादा 400 के पार 400 के पार किया जाता है। वो लोग वही लोग बोलते हैं जिनको डर होता है कि हम इतना ला ही नहीं सकते हैं, नहीं तो उसको एकदम ये बिल्कुल डर की आवाज़ है।
यानी डर की आवाज है क्या ये?
जो लगता है उनको कि लोगों में ये चीज़ डाल देंगे, अरे 400 के पार 400 के पार, तो इन्हीं को लोग सब लोग वोट करेगा, तो बिल्कुल ही नहीं। लोग जान गए हैं किस तरह से। आप देखिए इलेक्शन बॉन्ड का किस तरह इस तरह से मतलब लगातार, जैसे पहले तो मतलब इनके हाथ में कहा जाता था सीबीआई ईडी फलाना ढिकाना, ये सब चीज़ तो था ही, ये हम दो हमारे दो थे। अब ये जिस तरह से बीजेपी वालों ने है ना एसबीआई पे भी प्रेशर डाला और इलेक्शन बॉन्ड को लेकर के इस तरह से करके, तो बिहार की जनता अब जागरूक हो चुकी है, पूरे देश की जनता अब जागरूक हो चुकी है और इनकी मंशा को जान गई है। क्योंकि हमेशा जब कुछ मतलब जनता आम पब्लिक कुछ और मांगता है तो कुछ कहीं और भटकाने का जो काम करते हैं। अब लेकिन जागरूक हो चुका है, सब लोग जागरूक हो चुका है, सब लोग सोशल मीडिया में देख रहा है कि किस तरह से देश को कहाँ ले जाया गया है और किस तरह से लोगों का नौकरी रोजगार की तो ये बात करते नहीं है, स्वास्थ्य की तो बात करते नहीं है, कृषि की बात करते नहीं है, तो कहाँ कहाँ से कौन कौन सा मुद्दा लाएंगे।
कैसे कर रही है कि नौकरी और स्वास्थ्य और शिक्षा की बात नहीं कर रहे हैं? मोदी जी कह रहे हैं कि हम नौकरी, शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य की सभी की बात करते हैं। हम लालू प्रसाद यादव की तरह नहीं कि भ्रष्टाचार फैला रहे हैं, माफियाओं को आगे बढ़ा रहे हैं, हम माफियाओं को, भ्रष्टाचारियों को दूर कर रहे हैं।
एक बात बताइए, मुझे तो एक ही सब चीज़ नहीं समझ में आता है कि देश का प्रधानमंत्री, दो टर्म से जो प्रधानमंत्री है वो कितना डरा हुआ है कि एक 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 मिनट मेरी बात सुन लीजिए।
डरा हुआ वो दो हज़ार सैंतालीस की
एक कुछ भी वर्ड बोलते हैं आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी, मतलब एक मंच पे से कुछ बोल दिया, पूरा बीजेपी लग गया, मोदी का परिवार, मोदी का परिवार, मोदी का परिवार। तो एक बात बताइए, मोदी के अलावा बीजेपी में कुछ है? बीजेपी का कोई परिवार नहीं है, बीजेपी की गारंटी नहीं है, मोदी की गारंटी है। तो अब बताइए, बिहार को देखने मोदी जी, एक मिनट, मोदी जी बिहार को देखने, नहीं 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 आप
मोदी जी कह रहे हैं ना, one second ma'am, one second, Modi ji कह रहे हैं 140 करोड़ आबादी, 140 करोड़ आबादी में तो राजद वाले भी उनके परिवार हुए। अब माने या ना माने, मोदी जी भी ऐसा करे कि 140 करोड़ आबादी से हटके तो नहीं है।
नहीं, बिल्कुल आप सही बोल रही हैं, इनका परिवार तो बहुत ही बड़ा है, है ना? न, क्या नीरव मोदी इनका परिवार, ललित मोदी इनका परिवार, और एक और क्या थे, अभी मुझे ना क्या एक अभी थे जो ये भी तो इनके परिवार थे। इनके परिवार में पैंसठ हज मतलब लो मतलब पैंसठ लोग जो कि मतलब ऐसे ऐसे लोग जो कितना ना जाने करोड़ों करोड़ लेकर के गमन कर गए, और इतने लोग हैं, क्या ये इनका परिवार नहीं? ये क्यों नहीं कभी बोलते हैं? हसरत की बेटियां इनके परिवार नहीं थी, पहलवान बेटियां इनके परिवार नहीं थी।
परिवार की बात कहते हैं तो परिवार कहते हैं उनकी दो पीढ़ी चलती है बीजेपी में, लालू प्रसाद यादव जी के तरह नहीं कि एक पीढ़ी से दो पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी चलाए, हम दूसरे को मौका ही नहीं दे रहे हैं।
अरे एक बात बताइए मैडम, इनका जो है कांग्रेस, जब केंद्र की बात हम करें तो पिछले कितने टर्म से कौन प्रधानमंत्री था आपको भी पता है, है ना? और जब इनकी बात करें तो इनके अलायंस में अभी जिनको आप पांच टिकट दिए हैं, है ना, बाबूजी के नाम से ही ना आए हैं। आप इनको क्या बोलते हैं, हम पार्टी, इनके बाप बेटा दामाद, इनके यहाँ तो चाचा भतीजा फलाना ढेकाना सब, और इनके कितने अलायंस में, अभी तो हम लोग को लंबा लिस्ट लेके बैठना पड़ेगा। अब नेक्स्ट टाइम आप आइएगा, हम लिस्ट लेकर के बैठेंगे और बताएंगे कि कितने लोग यहाँ परिवारवाद है। सो यही जिस विधानसभा में आप बैठी हुई नितिन नवीन का अपने से ऊपर के आए हैं, पिताजी के नाम पे चल रहे है। इसके बाद का देख ले कुम्हरार अगर ये दीघा विधानसभा, बाबूजी का नौ बार एमएलसी, हाँ वो अपना है तो ठीक है, अपना है तो ठीक है, दूसरे का है तो, तो लालू जी
वो सब तो ठीक है, लेकिन सब यही करे, अपना है तो ठीक है, लेकिन लालू जी के परिवार पे कह रहे हैं कि पीढ़ी दर पीढ़ी क्यों उठा रहे हैं?
कैसे पीढ़ी दर पीढ़ी है, दूसरी पीढ़ी है, और क्यों ना हो, बिहार की जनता ने विश्वास है।
दूसरी पीढ़ी कैसे है?
हाँ बताइए।
लालू प्रसाद यादव जी रहे, उसके बाद राबड़ी देवी को बनाए मुख्यमंत्री, उसके बाद अपने बेटे को बनाए, फिर उसके बाद तेज प्रताप जी तो हैं ही, अब मीसा भारती को बना रहे हैं, तेजस्वी प्रसाद यादव अपनी बीबी को खड़ा कर रहे हैं, फिर से विधानसभा में राबड़ी देवी को बनाया गया है उम्मीदवार, अब रोहिणी आचार्य भी आ रही हैं।
हाँ। जी जी। अच्छा एक बात बताइए, एक बात बताइए, सम्राट चौधरी जी, उनकी माता जी भी विधायक रह चुकी हैं, उनके पिताजी भी रह चुके हैं, तो ये पीढ़ी नहीं इनको दिख रहा है, यहीं से गए हुए लोग हैं। सम्राट चौधरी को बनाने वाला कौन?
यहीं से तो इस बात पे हम ये भी कहते हैं कि ये सवाल हमने किया था कि कहना है राजद वालों का कि यहीं से पढ़ के लोग बीजेपी में जाते हैं, तो बीजेपी का कहना है कि पढ़ाई वहाँ आधी रह जाती है, इसीलिए लोग पूरी पढ़ाई करने के लिए बीजेपी में आते हैं।
राजद। यहीं से राजद में गए थे। हाँ हाँ, मतलब ये मानते हैं ना कि पढ़ाई यहाँ किए थे यहाँ से, और ये मानते हैं ना कि उनके भी पिताजी का नहीं नहीं एक
तो मानते हैं इसलिए ना कि ज्यादा वहाँ भ्रष्ट, कहने का मतलब कि ज्यादा भ्रष्ट होने लगा था, भ्रष्टाचारी वहाँ हो रहा था, तो हम लोग के साथ अन्याय होगा, भ्रष्टाचारियों के साथ हम नहीं रहेंगे।
अच्छा तो उनके ओहो नहीं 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 सही बात है। वहाँ पे वाशिंग मशीन में सब लोग धुलने गए हैं। लवली आनंद जी तो अब वहाँ जा करके एकदम वाशिंग मशीन में ढल धुल गए होंगे, है ना। जितने लोग जो इधर से गए हैं ना वहाँ का हमें पता है बीजेपी जो है का वाशिंग मशीन में सब लोग धुलने गए हैं। अब तो उन पर सब देखिएगा कुछ दिन के बाद केस उस सब हट जाएगा, क्योंकि वहाँ के एमपी का पति कहीं जेल में रहेंगे, कहीं उन पर केस चलेगा नहीं, सब चीज़ जो धुल जाएगा, सब चीज़ हो जाएगा। ये बोलने की बात नहीं है। और मैं क्या बोलूँगी, बिहार की जनता सब देख रही है कि किस तरह से
सब कुछ ठीक है, अब सीटों की बंटवारा क्यों नहीं हो रही है?
सीटों का बंटवारा हुआ है, अभी तो नहीं आया ना कि किसको कौन कौन कैंडिडेट का नहीं हुआ।
हाँ,
हमारे यहाँ भी हो चुका, बस कल ही आ, बस चौबीस घंटा का इंतजार।
सीटों की बंटवारे हो गई है, एनडीए इंडिया गठबंधन में अब देरी क्यों है?
जी जी सब चीज नहीं देरी है कहीं नहीं पे
कहाँ पेच फंसी हुई है? क्या माले जी मांग रहे हैं जो पाटलिपुत्रा, वो देने से इनकार कर रहे हैं क्या?
नहीं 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 ऐसा नहीं है कि माले मांग रहे हैं। कहाँ से आप लोग सुन लेते हैं भाई, हम लोग को पता ही नहीं चलता, हम लोग पार्टी के अंदर रह के नहीं पता चलता, आप लोग को पता चल जाता है कौन कहाँ से क्या मांग रहा है, है।
ऐसे कैसे बोल रहे हैं कि नहीं पता चलता है?
नहीं वही तो बात है ना, हम लोग को नहीं पता चलता है। बहुत जल्द, बस चौबीस घंटे का टाइम है, आप लोग धैर्य रखिए, कल सारा डिसीजन आ जाएगा।
ये थे मधु मंजरी जो साफ तौर पे अपनी बात को रखा। अब आप लोग इनके बातों से कितना सहमत है, कमेंट बॉक्स में प्रतिक्रिया जरूर दर्ज कीजिएगा। आप लोग देख रहे थे DTW 24 news। धन्यवाद।